Hello guys, Pargati Idea channel पे आप सबका स्वागत है। एनसीईआरटी बुक 12th class के political science subject के समकालीन विश्व में राजनीति में हम विश्व में अमेरिकी वर्चस्व चैप्टर 3 को कवर करेंगे। यह इस चैप्टर का पार्ट 2 है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
फिर है ब्रेटन वुड प्रणाली, जो इस प्रणाली के अकॉर्ड के अनुसार जो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और विश्व बैंक की स्थापना हुई थी, ये भी अमेरिका के वर्चस्व को ही दर्शाती है। ठीक है, फिर करेंगे सांस्कृतिक वर्चस्व का उदाहरण। तो सांस्कृतिक वर्चस्व के उसमें हम क्या करेंगे, उसका उदाहरण हो गया नीली जीन्स, मैकडोनल्ड्स, ये हर जगह पे विश्व में ये लगा लो कि हर जगह पे। और एक टाइम जो था शीत युद्ध के दौर पे, जो सैन्य शक्ति के तौर पे तो सोवियत संघ और जो अमेरिका है वो दोनों सेम पावर में थे। ठीक है, दोनों एक दूसरे पर हमला नहीं करना चाहते थे, लेकिन वो जो अमेरिका वो उससे ऊपर उठने, सोवियत संघ से ऊपर उठने का उसका मकसद क्या था कि उसने कौन सा रास्ता अपनाया था, उसने ये सांस्कृतिक वर्चस्व वाला रास्ता अपनाया था। और सोवियत संघ में नीली जीन्स शीत युद्ध के दौर में बहुत ज़्यादा पॉपुलर थी, जो वहाँ की जनरेशन थी उसमें बहुत ज़्यादा ज़्यादा पॉपुलर थी। ठीक है, फिर जो सांस्कृतिक जो वर्चस्व है उसको पाने का जो जरिया होता है वो क्या होता है कि विचारधारा को, खान पान हो, रहन सहन हो, रीति रिवाज हो, भाषा का धरातल हो, ये सारी चीज़ें जो हैं ये किसी भी राज्य के सांस्कृतिक वर्चस्व को कायम करने के लिए काफ़ी होते, मतलब मेन जरिया होते हैं। तो अमेरिका ने भी इन्हीं का सहारा लिया था। और इनका सबसे बड़ा जो मोटिव है वो ये है कि इनको हम ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, ज़्यादा इनको हम रजामंदी से ही बात मनवा सकते हैं इसके थ्रू। ठीक है, फिर नेक्स्ट है कि अमेरिका की जो शक्ति है उसके रास्ते में तीन अवरोध है। अवरोध क्या होते हैं कि रुकावटें। ठीक है, कि कौन कौन सी जो तीन रुकावटें हैं मुख्य से कि अमेरिका को वह मतलब एक किस्म से ये लगा लो कि राज्य के अंदर जब शासक तानाशाह होता, मतलब तानाशाह होता है, तो वैसे ही अमेरिका को एकमात्र शक्ति है फिर उसको तानाशाह बनने से कौन रोकता है। तो ये तीन पावर्स हैं जो उसको रोकते हैं। पहली है अमेरिका की संस्थागत बनावट। ठीक है, जिसमें सरकार क्या है उसके तीन अंग हो गए, व्यवस्थापिका होगी, कार्यपालिका होगी, न्यायपालिका, ये तीनों हैं और तीनों के ऊपर नियंत्रण रख, स्वतंत्रता, ये एक दूसरे के ऊपर नियंत्रण रखते हैं लेकिन स्वतंत्र रूप से कार्य भी करते हैं। ठीक है, फिर दूसरा हो गया कि अमेरिकी जो समाज है उसकी प्रकृति है वो उन्मुक्त है, वो उस वहाँ का समाज जो है वो खुलेपन किया, मतलब खुलेपन से रहना चाहता है, वो किसी का दबाव नहीं बर्दाश्त कर सकता। ठीक है, तो यह अमेरिका के जो विदेशी सैन्य अभियानों पर अंकुश रखने में बड़ी भूमिका निभाता है। ठीक है, वो खुद ही जो वहाँ का जो समाज है, समाज में जो विद्वान लगा लो, बड़े बड़े प्रति जो ये पे बड़े बड़े अभिनेता, वहाँ का जो पावर जिनके हाथ में है वो लोग लगा लो, वो सारे जो हैं वो इन सैन्य अभियानों पर अंकुश लगाने में भूमिका निभाते हैं। ठीक है, फिर आ गया नाटो। नाटो संगठन है वो अमेरिका के लिए, जो अमेरिका की अर्थव्यवस्था उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ये सबको पता है, ठीक है। तो इन देशों में जो है वो बाजार मूलक अर्थव्यवस्था है और अमेरिका को इसके लिए, ये अमेरिका की अर्थव्यवस्था के लिए ज़रूरी है। तो नाटो में जो देश शामिल हैं वे अमेरिका के वर्चस्व पर अंकुश लगा सकते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट है कि वर्चस्व से बचने के उपाय क्या क्या हैं, कि हम कैसे उस वर्चस्व से बच सकते हैं, ठीक है। तो मेन क्या, हम पहला हो गया बैंड वैगन की नीति को अपनाएं, ठीक है। बैंड वैगन की नीति क्या थी कि वर्चस्व जनित जो अवसर हैं उनका लाभ उठाएं और अपना विकास करें। मतलब कि किसी के अगर कोई वर्चस्व वाला है, मतलब कोई राज्य है, तो उसका सहयोग, मतलब उसके साथ मिलके उसके अंडर में रह के अपना विकास करना, ठीक है, उसके अवसरों का लाभ उठाना। फिर है अपने को छिपा, दूसरा पॉइंट है कि अपने को छिपा लेने की नीति, ताकि वर्चस्व वाले देशों की नज़र ही न पड़े। तो इसमें क्या है कि इसमें यह है कि जो ज़्यादा छोटे देश हैं या जो अल्प विकसित देश हैं वो तो अपनी पावर को मतलब अंडर एस्टिमेट कर सकते हैं, वो उनसे उनकी नज़रों से दूर हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो जैसे भारत हो गया, सोवियत मतलब रूस हो गया, ब्रिटेन हो गया, चीन हो गया, ये तो अपनी पावर को नहीं छुपा सकते, ठीक है। फिर राज्येतर संस्थाएं होगी, जैसे स्वयंसेवी संगठन हो गए, कलाकार हो गए, बुद्धिजीवी हो गए, ये मिलकर अमेरिका वर्चस्व पर प्रतिकार कर सकते। तो मतलब कि जो राज्य की खुद की जो उसके अंदर की जो संस्थाएं होगी, स्वयंसेवी संगठन हो गए, कलाकार हो गए, और जो बुद्धिजीवी हो गए, जो वैज्ञानिक साइंटिस्ट वगैरह, ये सब मिलके अमेरिका के वर्चस्व पर प्रतिकार कर सकते हैं, उसको रोक सकते हैं, ठीक है। फिर आएगा कि भारत और अमेरिका के संबंध कैसे हैं। शीत युद्ध की समाप्ति के बाद भारत ने उदारीकरण की नीति और वैश्वीकरण की नीति को अपनाया, ठीक है, जिसके कारण भारत जो है वो अमेरिका की विदेश नीति के लिए महत्वपूर्ण स्थान रखता है। शीत युद्ध के दौर में क्या था कि भारत के संबंध सोवियत रूस से अच्छे थे, ठीक है। ये नहीं है कि अमेरिका के साथ संबंध नहीं थे, लेकिन रूस के साथ उसके मैत्रीपूर्ण संबंध थे, बहुत अच्छे संबंध थे, ठीक है। फिर शीत युद्ध की समाप्ति के बाद भारत ने उदारीकरण की नीति भी अपनाई, इससे फिर वो अमेरिका की तरफ भी थोड़ा थोड़ा झुकने लगा। तो इसके जो लक्षण हैं वे क्या क्या हैं, वे दिखाई देते हैं कैसे। देखिए, अमेरिका आज भारत का सबसे बड़ा व्यापार एक साझेदार हो गया। भारत में क्या है, जनसंख्या सबसे ज़्यादा है यहाँ पर, तो अमेरिका की जो कंपनियाँ व्यापार साझेदार हो गया कि उनको यहाँ पर संसाधन चाहिए और उनको वहाँ पर टेक्नोलॉजी, ठीक है। फिर अमेरिका के विभिन्न राष्ट्राध्यक्षों द्वारा भारत से संबंध प्रगाढ़ करने हेतु भारत की यात्रा, जो अमेरिका के विभिन्न राष्ट्राध्यक्ष आए हैं वो समय समय पर भारत की यात्रा करते रहते हैं। भारत के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति भी मतलब अमेरिका में अमेरिका की यात्रा करते हैं। ठीक है, इससे जो है उनके संबंधों में प्रगाढ़ता आई है, यानी कि उनके संबंध अच्छे हुए हैं। फिर है अमेरिका में बसे जो अनिवासी भारतीय हैं, खास करके जो सिलिकॉन वैली में जो हैं, उनका बहुत प्रभाव पड़ा है। ठीक है, सामरिक महत्व में भारत जो है वो अमेरिकी से असैन्य परमाणु समझौते पर का संपन्न होना। ठीक है, फिर है बराक ओबामा की 2015 में भारत यात्रा के दौरान रक्षा सौदों से संबंधित समझौतों का नवीकरण किया गया। तो बराक ओबामा 2015 में भारत की यात्रा पे आए थे, तो उन्होंने रक्षा से संबंधित जो समझौते हुए थे उनमें कुछ समझौतों पर उन दोनों की सहमति हुई है। कई क्षेत्रों में भारत को ऋण प्रदान करने की भी घोषणा हुई थी। ठीक है, फिर है वर्तमान जो अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, आप सबको पता होगा डोनाल्ड ट्रंप अभी आए थे और डोनाल्ड ट्रंप के आने पर कौन सा अभियान चला था? नमस्ते ट्रंप चला था ना। तो ट्रंप की आउटसोर्सिंग संबंधी नीति से भारत व्यापारिक हित प्रभावित होने की संभावना है। वर्तमान में विभिन्न वैश्विक मंचों पर अमेरिकी राष्ट्रपति और भारतीय प्रधानमंत्री के बीच मुलाकातें होती हैं, वार्ताएं होती हैं। दोनों के बीच में आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक और सैन्य संबंधी सुदृढ़ीकरण में दिशा में रास्ता बना है। अब ये अमेरिकी सैन्य अभियान, जिनका अमेरिका ने कौन कौन से सैन्य अभियान चलाए थे, इनको ऑपरेशंस चले थे। इस चैप्टर में मैंने बताया था कि 4 ऑपरेशंस थे, तो अब उनको डिटेल से करते हैं कि उसमें क्या क्या हुआ था। ठीक है, तो सबसे पहला था ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म। ठीक है, जॉर्ज बुश सीनियर उस टाइम पे अमेरिकी राष्ट्रपति थे और कब हुआ था? 1991 में हुआ था। इसमें क्या हुआ था? 34 देशों की बहुराष्ट्रीय सेना ने इराक के खिलाफ मोर्चा खोला था। ठीक है, इराक कौन था? इराक ने कुवैत पर 1990 में कब्जा कर लिया था। ठीक है, तो उसको छुड़ाने के लिए, कुवैत को इराक से मुक्त कराने के लिए ये युद्ध किया गया था। ठीक है, तो इसमें इस युद्ध को हमने को प्रथम खाड़ी युद्ध भी कहा गया, कंप्यूटर युद्ध भी कहा गया और वीडियो गेम पावर भी कहा गया। वीडियो गेम पावर क्यों कहा गया था कि इस युद्ध को लाइव टेलीकास्ट दिखाया गया था विश्व के हर मंच पर। ठीक है, ताकि मतलब इसका मकसद क्या था मेन, कि अमेरिका की पावर का पता चल जाए। तो अब इसमें अमेरिकी वर्चस्व कहाँ दिखाई देता है कि अमेरिका के जो 34 देशों की जो सेना थी उसमें 6,60,000 सैनिकों ने हिस्सा लिया था और उसमें से जो 75% सैनिक थे वो अकेले अमेरिका के थे। ठीक है, तो इसका परिणाम क्या हुआ था? कुवैत को मुक्त करा लिया गया था। ठीक है, फिर नेक्स्ट ऑपरेशन हुआ था ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच। ठीक है, ये बिल क्लिंटन उस टाइम पे राष्ट्रपति थे। कब हुआ था? 1998 में हुआ था। किस वजह से हुआ था कि जो केन्या के नैरोबी और तंजानिया के दार एस सलाम, जो दार एस सलाम में अमेरिकी जो दूतावास थे उन पर बमबारी की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? अलकायदा के द्वारा। अलकायदा एक आतंकवादी संगठन है। ठीक है, तो इसके विरोध में क्या किया था अमेरिकी सेना ने, ये ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच चलाया था, जिसमें सूडान और अफगानिस्तान में जो अलकायदा के ठिकाने थे उनके ऊपर क्रूज मिसाइल से हमला किया था। ठीक है, तो इसमें परिणाम क्या हुआ था, अलकायदा को मुंह तोड़ जवाब दिया गया था। ठीक है, फिर आया था ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम। ठीक है, तो इसमें राष्ट्रपति कौन थे, जॉर्ज डब्ल्यू बुश थे। ठीक है, जॉर्ज बुश जिसको बोलते हैं। तो इन कब थे, 2001 में हुआ था, 9 से 11 सितंबर 2001 को। सबसे ये लगा लो अमेरिका की सबसे बड़ी घटना थी ये। ठीक है, 1776 में अमेरिका आज़ाद हुआ था, नया देश राज्य बना था, उस समय से लेकर और अब तक का सबसे बड़ी घटना अमेरिका के लिए ये थी। ठीक है, इसमें हुआ क्या था, इसमें अलकायदा को ठहराया गया था। अलकायदा क्या है वो आपको पता चल गया कि आतंकवादी संगठन था। इसने क्या किया था कि इसके जो 19 हाईजैकर्स थे, अपहरणकर्ता थे, उन्होंने अमेरिका के ही जो व्यापारी या व्यावसायिक विमान थे उनको हाईजैक कर लिया था और अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, फिर पेंटागन और एक भारत अमेरिकी संसद पर हमला करने की तैयारी थी उनकी। ठीक है, तो उन्होंने 4 विमान हाईजैक किए थे, उसमें से 2 तो वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे टकरा दिए थे, एक था जो वो पेंटागन पे टकरा गया था, जो अमेरिकी संसद पे टकराने वाला था वो किसी गांव में जाके गिर गया था। ठीक है, तो इसमें किसको माना गया था दोषी, अफगानिस्तान के तालिबानी शासन के को माना गया था कि वो अलकायदा को वो आतंकवाद मतलब संगठन को सहयोग देता है। ठीक है, तो इसके ऊपर हमला किस पे किया गया था, फिर ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम चला था। इसमें यह था कि आतंकवाद के विरुद्ध विश्वव्यापी युद्ध होना चाहिए। ठीक है, तो इसका नाम दिया। तो इसमें क्या था, अफगानिस्तान के जो तालिबानी शासन था उसके विरुद्ध ये युद्ध हुआ था। ठीक है, तो इसका परिणाम क्या हुआ था, तालिबान की समाप्ति हो गई और अलकायदा था वो कमज़ोर पड़ गया। ठीक है, फिर था ऑपरेशन इराकी फ्रीडम। ठीक है, ऑपरेशन इराकी फ्रीडम वो 2003 में हुआ था, जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने किया था। इसमें क्या हुआ था, संयुक्त राष्ट्र की अनुमति के बिना इराक पर आक्रमण कर दिया था और सुरक्षा परिषद द्वारा आलोचना की गई थी। ठीक है, तो इसमें मतलब कि संयुक्त राष्ट्र संघ की अनुमति के बिना इराक पर आक्रमण कर दिया गया था इसमें। ठीक है, इसमें अमेरिका ने उसकी परमिशन ली। ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म था वो संयुक्त राष्ट्र संघ ने ही चलवाया था, और लेकिन अमेरिका के नेतृत्व में चला था। ठीक है, तो उसमें कुवैत को सिर्फ मुक्त करा लिया गया था। लेकिन जो 2003 में ऑपरेशन इराकी फ्रीडम चला था उसमें संयुक्त राष्ट्र की अनुमति नहीं ली गई थी और इराक पर आक्रमण कर दिया गया था। सुरक्षा परिषद ने इसकी आलोचना भी की थी। ठीक है, सुरक्षा परिषद क्या है, वो संयुक्त राष्ट्र संघ का एक अंग है। ठीक है, सद्दाम हुसैन का अंत हो गया था इसमें। ठीक है, चलिए गाइस आज के लिए इतना ही।